हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम इकोलॉजी में Succession स्टडी करेंगे। Succession एक यूनिवर्सल प्रोसेस है जिसमें एक पर्टिकुलर इकोसिस्टम की जो कम्युनिटी है उसकी कंपोजिशन में एक डायरेक्शनल चेंज देखने को मिलता है। यानी अभी वर्तमान में वो जो इकोसिस्टम जो कम्युनिटी की कंपोजिशन शो कर रहा है, यानी जो स्पीशीज़ उसकी कम्युनिटी बना रही हैं, उनके नंबर में, उनके टाइप्स में एक डायरेक्शनल चेंज देखने को मिलता है, जिसे हम Succession बुलाते हैं। Succession हमेशा एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में होता है, यूनिडायरेक्शनल चेंज है, कई सारे चेंजेस होते हैं उसमें एक के बाद एक, और प्रोग्रेसिव चेंजेस हैं, यानी आगे की ओर होते हैं। इनका एक्चुअली में जो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है वो है एक ऐसी स्टेबल कम्युनिटी को इस्टेब्लिश करना उस इकोसिस्टम में जो कि स्टेबल हो, उसे हम क्लाइमेक्स कम्युनिटी नाम देते हैं। तो Succession जो हो रहा है उसका अल्टीमेट एंड पॉइंट क्या है? क्लाइमेक्स कम्युनिटी है, यानी वो उसका एंड पॉइंट है Succession का। और इस Succession के प्रोसेस में हर जो स्टेज आती है बीच में, क्लाइमेक्स कम्युनिटी तक पहुँचने के रास्ते में हर जो स्टेज आ रही है उस तक पहुँचने के प्रोसेस में उसे हम सीरल स्टेज बुलाते हैं। सीरल स्टेज देखें तो एक तरह से होता क्या है कि जो एरिया है या जो इकोसिस्टम है उसमें कम कम्युनिटी जो है उसकी कंपोजिशन लगातार चेंज हो रही है, टाइम के साथ बदलती जा रही है। तो किसी भी एक पर्टिकुलर टाइम पर अगर हम वहाँ का स्पीशीज़ कंपोजिशन यानी कम्युनिटी की स्ट्रक्चर या कंपोजिशन देखते हैं तो उस टाइम पर वो उस, उस समय की सीरल स्टेज कहलाएगी। कुछ समय बाद देखेंगे तो हो सकता है उस कम्युनिटी की कंपोजिशन में और चेंज आ गया हो, नंबर ऑफ़ स्पीशीज़ में, डाइवर्सिटी ऑफ स्पीशीज़ में, और भी काफ़ी जो फैक्टर्स होते हैं उनमें, तो वो उस टाइम स्केल पर उस समय का सीरल स्टेज कहलाएगा। तो ऐसे हम सीरल स्टेज देखते हैं तो हर सीरल स्टेज की अपनी एक कैरेक्टरिस्टिक स्पीशीज़ कंपोजिशन होती है। तो कई सारी सीरल स्टेजेस आने के बाद इवेंचुअली Succession जो है धीरे धीरे स्लो डाउन हो जाता है और वो जो एरिया, वो जो इकोसिस्टम है अपनी जो उसकी कम्युनिटी है अब वो स्टेबल कम्युनिटी में बदल जाती है। और वो स्टेबल कम्युनिटी से हमारा मतलब है एक ऐसी कम्युनिटी स्पीशीज़ का एक ऐसा ग्रुप, इंटरेक्टिंग ग्रुप जो कि अब उस एनवायरनमेंट में, जहाँ उस एनवायरनमेंट की जो जो कंडीशंस हैं उनमें सबसे सूटेबल है और सबसे अच्छे से एडजस्ट कर सकती है, वो कम्युनिटी अब हमें मिल जाती है, तो उसे हम क्लाइमेक्स कम्युनिटी बुलाते हैं।
क्लाइमेक्स कम्युनिटी क्योंकि वहाँ के एनवायरनमेंट के साथ बहुत अच्छे से एडजस्ट कर पा रही है, उसके अकॉर्डिंग ही वो रह इंटरेक्ट रहती है, इंटरेक्ट करती है, फंक्शन करती है, तो वो एक स्टेबल कम्युनिटी है, उसको आसानी से डिस्प्लेस नहीं किया जा सकेगा, तो वही आपकी क्लाइमेक्स कम्युनिटी कहलाती। तो Succession में जो चेंजेस होते हैं उनमें स्ट्रक्चर में चेंज आता है, यानी जो कम्युनिटी को, जो स्पीशीज़ कम्युनिटी बना रही हैं उनकी कंपोजिशन में चेंज आ सकता है, उनकी डाइवर्सिटी में चेंज आता है, साथ में कुछ फंक्शनल चेंजेस भी आते हैं। फॉर एग्जांपल एनर्जी कंटेंट में चेंजेस आना। तो अगर हम चेंजेस को देखें किसी भी इकोसिस्टम में जब Succession हो रहा होता है तो शुरुआत में क्या होता है, ऑर्गेनिक मैटर जो है वो स्मॉल है, बाद में जाके उसका कंटेंट जो है ऑर्गेनिक मैटर का वो लार्ज हो जाता है। सिंपल सी बात है, शुरुआत में जब Succession चल रहा है किसी इकोसिस्टम में तो वहाँ पर स्पीशीज़ का नंबर, यहाँ तक कि जो स्पीशीज़ की संख्या है और डाइवर्सिटी है वो बहुत ही लो रहती है, तो इसलिए ऑर्गेनिक मैटर या जो ऑर्गेनिक कंटेंट है वो स्मॉल होता है, बाद में जाकर वो बढ़ जाता है। इसी तरह न्यूट्रिएंट्स, शुरुआत में किसी भी Succession की शुरुआत में अर्ली स्टेजेस में जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनकी सप्लाई जनरली एक्सटर्नल होती है, यानी बाहर से सप्लाई होकर आते हैं, जबकि धीरे धीरे जैसे जैसे Succession आगे की ओर बढ़ता है तो न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो उनकी सप्लाई इंटरनली हो जाती है, यानी अब वो इकोसिस्टम इंटरनल न्यूट्रिएंट्स पर डिपेंडेंट हो जाता है। इसलिए न्यूट्रिएंट साइकिल्स भी बाद में जाकर क्लोज हो जाती हैं, शुरुआत में वो ओपन रहती हैं। क्लोज से हमारा मतलब है उसी इकोसिस्टम में ऑपरेट करने लग जाती हैं। इसके अलावा डाइवर्सिटी शुरुआत में लो रहेगी, बाद में जाकर हाई हो जाएगी। इसी तरह निक्स जो हैं शुरुआत में वाइड होंगे, बाद में जाके नैरो हो जाएंगे क्योंकि स्पीशीज़ की संख्या बढ़ रही है, इस कंपटीशन इंक्रीज़ हो रहा है, इसलिए आ, हर स्पीशीज़ को या एक ही स्पीशीज़ जो हर स्पीशीज़ है उसको अपना जो निक है वो नैरो करना पड़ेगा अगर उसे एग्जिस्ट करना है तो। इसी तरह शुरुआत में जो ऑर्गेनिजम्स पाए जा रहे हैं उस कम्युनिटी में वो आर स्पीशीज़ जनरली उसमें पाई जाती है और साथ में उनका जो साइज़ है, जैसा आप जानते हैं आर स्पीशीज़ का वो स्मॉल होता है, बाद में जाकर उसमें के सेलेक्टेड स्पीशीज़ का की संख्या ज़्यादा हो जाती है तो उनका जो साइज़ देखने को मिलेगा Succession के बिल्कुल लेट स्टेजेस में वो लार्ज साइज़ के ऑर्गेनिजम्स आपको देखने को मिलेंगे। शुरुआत में जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनकी लाइफ साइकिल सिंपल होती है, आगे जाके ऐसे ऑर्गेनिजम्स आ जाते हैं जिनकी लाइफ साइकिल कॉम्प्लेक्स है। स्टेबिलिटी शुरुआत में पुअर होती है और Succession के अंत में लेट स्टेजेस में जाकर ही स्टेबिलिटी इंक्रीज़ हो पाती है। इसी तरह रेजिस्टेंस शुरुआत में लो रहेगा, आगे जाकर हाई हो जाता है। रेजिलियंस शुरुआत में तो हाई है, यानी अगर शुरुआत की स्टेजेस में जब Succession चल रहा है उस कम्युनिटी को डिस्प्लेस कर दिया जाए तो दोबारा से वो अपनी ओरिजिनलिटी जो ओरिजिनल स्ट्रक्चर कंपोजिशन है जल्दी से उसे प्राप्त कर लेगी, उसे ज़्यादा समय नहीं लगेगा। लेकिन बाद में जाके जो रेजिलियंस है वो लो हो जाता है, क्योंकि बाद में के सेलेक्टेड स्पीशीज़ ज़्यादा आ जाती हैं। तो अब क्या होगा, अगर उसे किसी कारण से कैटास्ट्रॉफिक फैक्टर की वजह से वहाँ पे कम्युनिटी डिस्प्लेस हुई तो उसे अपना ओरिजिनल फॉर्म लाने में काफ़ी टाइम लगेगा। इसी तरह एनर्जी चेंजेस भी होते हैं Succession में। जो पी बाई are का रेशियो यानी फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन का रेशियो, वो शुरुआत में एक से कम या एक से अधिक हो सकता है, लेकिन बाद में जाकर लेटर ये एक के आसपास जो है इक्वल हो जाता है। इसी तरह पी बाई बी का जो रेशियो होता है यानी कि ग्रॉस प्रोडक्शन और स्टैंडिंग क्रॉप बायोमास का रेशियो शुरुआत में हाई रहता है, बाद में जाकर ये भी लो हो जाता है। इसी तरह नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी शुरुआत में हाई रहती है, बाद में जाकर लो हो जाती है। और फूड चेन्स जो होती हैं शुरुआत में किसी भी Succession की सिंपल होती हैं, लेकिन बाद में क्योंकि डाइवर्सिटी और नंबर स्पीशीज़ का बढ़ रहा है, स्पीशीज़ की कंपोजिशन चेंज हो रही है, तो बाद में जाकर वो वेब लाइक हो जाती हैं। अब देखते हैं टाइप्स ऑफ Succession। पहला टाइप है प्राइमरी एंड सेकेंडरी। अगर मान लीजिए Succession किसी एक ऐसे एरिया में हो रहा है जहाँ पर पहले कभी भी कोई कम्युनिटी एग्जिस्ट नहीं करती थी, तो उसे हम प्राइमरी Succession बुलाते हैं। प्राइमरी Succession में एक ऐसी जगह पर Succession स्टार्ट होता है जो कि पहले से अनऑक्यूपाइड था, यानी कभी भी वहाँ पर कोई कम्युनिटी नहीं रही, एकदम बैरन एरिया है, बंजर इलाका है, वहाँ पे जो है Succession स्टार्ट हो रहा है। तो शुरुआत में क्या होता है, कुछ ही स्पीशीज़ वहाँ पर आ पाती हैं, अपने आप को इस्टेब्लिश कर पाती हैं। सेकेंडरी Succession एक ऐसी साइट पर होता है जहाँ पर पहले कोई ना कोई कम्युनिटी एग्जिस्ट करती थी, लेकिन किसी फैक्टर की वजह से वो कम्युनिटी डिस्प्लेस हो चुकी है, डिस्ट्रॉय हो चुकी है पूरी तरह से। और इसके कारण कई हो सकते हैं, मान लीजिए फायर लग गया या फ्लडिंग, बाढ़ आ गई, या ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से वहाँ पर जो भी स्पीशीज़ पाई जा रही थी वो सब मान लीजिए हट गई, वहाँ से एक्सटेंड हो गई, या जो कम्युनिटी का स्ट्रक्चर था वो पूरी तरह डिस्ट्रॉय हो गया। तो ऐसी साइट पर दोबारा से Succession होता है, स्टार्ट होता है, दोबारा से नई कम्युनिटीज़ आती हैं, नए स्पीशीज़ आती हैं, अपने आप को इस्टेब्लिश करती हैं, तो उसे हम सेकेंडरी Succession बुलाते हैं। तो सेकेंडरी Succession पहले से एक कोई कम्युनिटी जो एग्जिस्ट कर रही थी उसके कंप्लीट या पार्शियल डिस्ट्रक्शन के बाद दोबारा से शुरू होता है। तो इसमें क्या होता है कि सेकेंडरी Succession क्योंकि एक ऐसे एरिया में हो रहा है जहाँ पर सॉइल जो है पहले से वेल डेवलप्ड था, कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर्स सूटेबल थे किसी आ, आ, किसी भी स्पीशीज़ के स्टेब्लिश होने के लिए, तो इससे कम टाइम लगता है और प्राइमरी Succession को होने में ज़्यादा समय लगता है। और सेकेंडरी Succession ज़्यादा कॉमन है प्राइमरी Succession के कंपैरिजन में। उसके बाद देखते हैं दूसरा प्रकार, तो वो है ऑटोजेनिक और एलोजेनिक Succession. ऑटोजेनिक Succession जो है इसका मतलब है नाम से जैसे पता चला है ये ऑटोमेटिक होता है, यानी कि अपने सेल्फ ड्रिवन है, यानी इसमें जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो खुद अपने एनवायरनमेंट में चेंजेस लाते हैं धीरे धीरे और उसको अपने लिए सूटेबल बनाते हैं, यानी किसी और एक्सटर्नल फैक्टर पर वो डिपेंड नहीं कर रहा है। एलोजेनिक Succession जो है वो आ, उसमें क्या होता है, हैबिटेट जो इसमें जो चेंजेस आ रहे हैं वो एक्सटर्नल एजेंसीज के कारण आ रहे हैं और वहाँ पे जो कम्युनिटी है एग्जिस्ट कर रही है अभी वर्तमान में उसके कारण वो चेंजेस नहीं आ रहे, यानी एक्सटर्नल फैक्टर से ये इन्फ्लुएंस्ड है। तीसरा प्रकार होता है ऑटोट्रॉपिक और हेट्रोट्रॉपिक Succession. ऐसा Succession जिसमें ग्रीन प्लांट्स ज़्यादा होते हैं शुरुआत में एनिमल्स के मुकाबले, उसे ऑटोट्रॉपिक Succession कह रहे हैं, जैसे नाम से पता चला है, यानी यहाँ पर ऑटोट्रॉप्स यानी ग्रीन प्लांट्स जो प्रोड्यूसर्स हैं उनकी जो संख्या है वो ज़्यादा है। तो ऐसे केस में क्या होगा, ग्रीन प्लांट्स होते हैं तो वहाँ पर जो मीडियम है उस वो रिच रहता है इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में। हेट्रोट्रॉपिक Succession जो होता है उसमें हेट्रोट्रॉपिक ऑर्गेनिजम्स की पॉपुलेशन शुरुआत में ज़्यादा होती है। For example bacteria, actinomycetes, fungi, ये ज़्यादा क्वांटिटी में ज़्यादा नंबर्स में प्रेजेंट होते हैं इनिशियल स्टेजेस में। तो ऐसा Succession जनरली ऑर्गेनिक एनवायरनमेंट में शुरू होता है। क्यों? क्योंकि ये प्रोड्यूसर्स नहीं है, हेट्रोट्रॉप्स हैं, इन्हें पहले से कोई ना कोई ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई चाहिए तभी वो वहाँ पर एग्जिस्ट कर सकते हैं। तो शुरुआत में जो हेट्रोट्रॉपिक Succession है हमेशा किसी ना किसी ऑर्गेनिक एनवायरनमेंट में ही स्टार्ट होगा। फिर होता है प्रोग्रेसिव और रिट्रोग्रेसिव Succession. ऐसा Succession जिसमें सिंपल से कॉम्प्लेक्स फॉर्म्स की तरफ जो चेंजेस होते हैं और बहुत सारी फॉर्म्स आती हैं उसमें धीरे धीरे, तो उसे हम प्रोग्रेसिव Succession कहते हैं। यानी कि शुरुआत में जो देखने को मिल रही है कम्युनिटी में स्पीशीज़ वो कम है संख्या में, उनकी डाइवर्सिटी कम है, लेकिन धीरे धीरे कॉम्प्लेक्स फॉर्म्स आ रही हैं, आ, उनका नंबर बढ़ रहा है, उनकी डाइवर्सिटी इंक्रीज हो रही है, तो उसे हम प्रोग्रेसिव Succession कहेंगे, यानी एक तरह से प्रोग्रेस हो रही है। रिट्रोग्रेसिव Succession बहुत ही रेयर होता है और उसमें कुछ रिवर्स देखने को मिलता है, यानी कि कम्युनिटी सिंपल होती जा रही है। शुरुआत में वो कॉम्प्लेक्स थी लेकिन बाद में वो सिंपल होती जा रही है, स्पीशीज़ की संख्या कम होती जा रही है, बायोमास कम होता जा रहा है टाइम के साथ, तो उसे हम रिट्रोग्रेसिव Succession कहेंगे, यानी रिवर्स में होने वाला Succession है ये। प्रोग्रेसिव Succession का एग्जांपल है कि एक ग्रासलैंड कम्युनिटी फॉरेस्ट कम्युनिटी में तब्दील हो जाए, यानी कि एक सिंपल कम्युनिटी थी ग्रासलैंड कम्युनिटी, वहाँ पर फॉरेस्ट कम्युनिटी में वो बदल जाए तो उस Succession को हम प्रोग्रेसिव Succession कहेंगे, सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ। अगर मान लीजिए वापस से कोई फॉरेस्ट कम्युनिटी फायर वगैरह लगने की वजह से वापस से जो है ग्रासलैंड कम्युनिटी में तब्दील हो जाती है तो उसे हम रिट्रोग्रेसिव Succession कहेंगे, यानी रिवर्स में, कॉम्प्लेक्स टू सिंपल।
इसके बाद देखते हैं processes in succession. Generally succession जब होता है तो उसमें कुछ स्टेप्स होते हैं, सीक्वेंशियल स्टेप्स होते हैं, और ये एक प्राइमरी ऑटोट्रॉपिक Succession की बात कर रहे हैं हम। तो प्राइमरी ऑटोट्रॉपिक Succession में पहला जो स्टेप होता है, पहली जो स्टेज होती है वो होता है न्यूडेशन का। न्यूडेशन का मतलब है कि एक ऐसे बेयर एरिया का डेवलपमेंट होना जहाँ पर कोई फॉर्म ऑफ लाइफ एग्जिस्ट नहीं करती है। यानी मान लीजिए एक जगह है जहाँ पर सभी फॉर्म्स ऑफ लाइफ जो हैं किसी कारण से डिस्ट्रॉय हो गई हैं, उसके पीछे कई फैक्टर्स हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल टोपोग्राफिक फैक्टर, मान लीजिए सॉइल इरोजन हो गया है ग्रेविटी, वाटर या विंड की वजह से, तो क्या होता है वहाँ पर जो वेजिटेशन एग्जिस्ट कर रहा था वो वहाँ से डिस्प्लेस हो जाएगा और एक ऐसा एरिया क्रिएट होगा जहाँ पर कोई वेजिटेशन नहीं है, कोई प्लांट्स नहीं पाए जा रहे। क्लाइमेटिक फैक्टर्स होते हैं, मान लीजिए बहुत ही अकाल पड़ गया, हेल्स, स्टॉर्म, फ्रॉस्ट या फायर की वजह से क्या होता है वेजिटेशन कभी-कभी डिस्ट्रॉय हो जाता है, तो एक ऐसा बेयर एरिया, खाली एरिया डेवलप होता है जिसमें Succession स्टार्ट हो सकता है। उसके अलावा बायोटिक फैक्टर्स होते हैं जिसमें मैन आता है। मान लीजिए फॉरेस्ट का डिस्ट्रक्शन कर दिया जाए, ग्रासलैंड और कोई इलाका है वेजिटेशन से भरा हुआ, उसे किसी प्रकार से भी डिस्ट्रॉय कर दे मैन, एग्रीकल्चर के पर्पज़ के लिए, इंडस्ट्री के लिए, हाउसिंग के लिए या किसी भी और पर्पज़ के लिए, तो वो एरिया जो है खाली हो जाता है, वेजिटेशन वहाँ से समाप्त हो जाती है। अब वहाँ पर Succession जो है स्टार्ट हो सकता है। तो पहला स्टेज तो यही है कि न्यूडेशन हो, यानी वो एरिया जो है बिल्कुल खाली हो जाए जहाँ पर वेजिटेशन पाया जा रहा है, ताकि Succession जो है स्टार्ट हो सके। फिर जो दूसरी स्टेज आती है वो थी इन्वेजन और माइग्रेशन की। इन्वेजन और माइग्रेशन से मतलब है कि दूसरी कोई स्पीशीज़ उस बेयर एरिया में आ रही हैं इस्टेब्लिश होने के लिए, और वो कैसे आएंगी, मान लीजिए जो पेड़ों के बीज होते हैं वो विंड और कई और मीडियम्स के थ्रू सीड्स जो स्पोर्ट्स होती हैं वो प्लांट स्पीशीज़ की मान लीजिए वहाँ तक आती हैं बेयर एरिया तक, अ, कोई भी एनिमल स्पीशीज़ उनको पहुँचा सकती हैं या फिर विंड के साथ वो आ सकती हैं। तो जब ऐसे पेड़ के बीज वहाँ तक पहुँचते हैं, वो मिट्टी में आ जाते हैं, तो होगा क्या, एक तरह से इन्वेजन हो रहा है किसी और स्पीशीज़ का। मान लीजिए कोई एनिमल स्पीशीज़ वहाँ पे आ जाती है ऐसे ही, तो वो भी एक माइग्रेशन कहलाएगा और वहाँ पे रहने की कोशिश करती है, अपने आप को इस्टेब्लिश करने की कोशिश करती है, तो वो फिर Succession आगे उससे बढ़ेगा। अगला जो स्टेज है वो है एसएसएस का। एसएसएस में क्या होता है कि अब जो वो स्पीशीज़ वहाँ पर आई है माइग्रेट होके या इन्वेड होकर, वो अपने आप को इस्टेब्लिश कर लेती है सक्सेसफुली, क्योंकि उसने वहाँ पर जो कंडीशंस थी उनके लिए एडजस्ट कर लिया अपने आप को, तो उसे हम एसएसएस बुलाते हैं। एसएसएस यानी successful establishment of any species as a result of adjustment with the conditions prevailing there is known as SSS.
एस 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 कंप्लीट कब होता है? अगर मान लीजिए कोई प्लांट स्पीशीज़ है, वो आई, वहाँ पर उसका कोई बीज गिरा था, वहाँ से उसे एक पेड़ उगा छोटा सा, और मान लीजिए वो अपनी लाइफ साइकिल पूरी कर लेता है वहाँ पे, यानी सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर पाता है और बीज या सीड्स प्रोड्यूस कर पाता है, तो हम मानेंगे कि उसका एस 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 यानी सक्सेसफुल इस्टेब्लिशमेंट हो गया। फिर नेक्स्ट स्टेज है एग्रीगेशन की, यानी अब क्या है, मान लीजिए एक जो स्पीशीज़ हैं प्लांट्स की या एनिमल्स की, कुछ वहाँ पे इस्टेब्लिश हो गई तो वो रिप्रोडक्शन करेंगी, अपनी संख्या में, नंबर्स में इंक्रीमेंट करेंगी, तो इंडिविजुअल्स की संख्या जो धीरे धीरे बढ़ने लगेगी और लार्ज नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स हो जाएंगे अल्टीमेटली। और इसी को हम एग्रीगेशन बुला रहे हैं क्योंकि वो एक गिवन एरिया में एक तरह से कई सारे इंडिविजुअल्स जो है इकट्ठे होते जाएंगे। फिर होगा कंपटीशन। अब क्या होता है, जैसे जैसे इंडिविजुअल्स की संख्या बढ़ेगी अलग अलग स्पीशीज़ या एक ही स्पीशीज़ के, तो उनके बीच में इंट्रा स्पेसिफिक और इंटर स्पेसिफिक कॉम्पिटिशन्स देखने को मिलेंगे। कंपटीशन रिसोर्सेज के लिए होगा जनरली, रिसोर्सेज क्योंकि अभी शॉर्टेज में है, फॉर एग्जांपल वाटर के लिए हो सकता है, न्यूट्रिएंट्स के लिए हो सकता है कंपटीशन, रेडिएंट एनर्जी यानी सोलर एनर्जी के लिए हो सकता है, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन या स्पेस के लिए यहाँ पर कॉम्पिटिशन्स देखने को मिलते हैं। फिर होगा रिएक्शन। रिएक्शन क्या है, जब किसी बैरन एरिया में कई सारी स्पीशीज़ इन्वेड होकर आ गई, उन्होंने अपने आप को सक्सेसफुली इस्टेब्लिश कर लिया, तो अपनी एक्टिविटीज़ के थ्रू वो अपने एनवायरनमेंट को मॉडिफाई करने लगती है। तो ये जो मॉडिफिकेशन होता है एनवायरनमेंट में, इसी को हम रिएक्शन बुला रहे हैं, यानी एनवायरनमेंट कैसे रिएक्ट कर रहा है उन नई स्पीशीज़ के इस्टेब्लिशमेंट के लिए। तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स जब अपना इन्फ्लुएंस डाल रहे हैं उस वहाँ के वातावरण पे, तो उसी को हम रिएक्शन बुला रहे हैं। तो होता क्या है, प्लांट्स के आने से वहाँ का टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, इन सब फैक्टर्स में चेंजेस आएंगे, सॉइल की जो क्वालिटी वगैरह उसमें चेंजेस आएंगे, लाइट कंडीशंस चेंज होंगी, टेम्परेचर चेंज होगा और कई फैक्टर्स इन्फ्लुएंस होंगे। तो इसी को हम रिएक्शन कह रहे हैं, यानी स्पीशीज़ के आने से, उनके नंबर में इंक्रीमेंट होने से, उनके बढ़ने से क्या हो रहा है कि एनवायरनमेंट मॉडिफाई हो रहा है, इसी को हम रिएक्शन बुलाते हैं। अब क्या होगा, एनवायरनमेंट जो है मॉडिफाई होता जा रहा है धीरे धीरे, तो हो सकता है कि वो एनवायरनमेंट अब जो एग्जिस्टिंग कम्युनिटी है उसके लिए सूटेबल ना रहकर जो उससे आगे वाली जो कम्युनिटी आएगी उसके लिए एकदम सूटेबल हो सकता है। तो उससे क्या होता है, नए माइग्रेंट्स आते हैं, उन वो आसानी से वहाँ पर एडजस्ट कर पाते हैं, इस्टेब्लिश कर पाते हैं। तो ये जो प्रोसेस है चलता रहता है, कम्युनिटीज़ रिप्लेस होती रहती हैं, जैसे जैसे एनवायरनमेंट जो है मॉडिफाई होता जाता है, जो ज़्यादा एडजस्ट कर पाए अपने आप को उस एनवायरनमेंट में, वही वहाँ पर इस्टेब्लिश हो पाता है। अल्टीमेटली क्या होगा, <clears throat> जो लास्ट स्टेज है वो पहुँचेगी जहाँ पर स्टेबलाइजेशन हो जाएगा, यानी कि अब वहाँ पर ऐसा वेजिटेशन या ऐसी स्पीशीज़ पाई जा रही है जो कि कंप्लीट हारमोनी में है वहाँ के एनवायरनमेंट के साथ, वो अपने आप को बहुत अच्छे से एडजस्ट कर चुकी हैं, अब उसमें कोई चेंज आने की संभावना नहीं है। कब तक? जब तक कि वहाँ का एनवायरनमेंट ड्रास्टिकली फिर से चेंज ना हो जाए। तो उसको हम अल्टीमेटली क्लाइमैक्स कहते हैं, यानी जैसे किसी भी फिल्म का क्लाइमैक्स होता है तो यहाँ पर भी Succession का क्लाइमैक्स हो रहा है, जिसमें एक ऐसी कम्युनिटी इस्टेब्लिश हो गई है जो कि जब तक कि वहाँ की क्लाइमेटिक और बाकी की कंडीशन जो है अनचेंज रहेंगी वो वहाँ पर इस्टेब्लिश्ड रहेगी और वो क्लोज्ड कम्युनिटी हो चुकी है, अपने आप पर सेल्फ डिपेंडेंट है न्यूट्रिएंट्स के लिए और भी बाकी चीज़ों की सप्लाई के लिए। तो ये जो फाइनल कम्युनिटी है जिसको आप रिप्लेस नहीं कर सकते, जो स्टेबल है, उसे हम क्लाइमेक्स कम्युनिटी बुलाते हैं। और ये लास्ट स्टेज जो है Succession की, इसे हम क्लाइमेक्स स्टेज बुलाते हैं। क्लीमेंट्स ने सबसे पहले ये टर्म क्लाइमैक्स जो है दी थी किसके लिए, एंड पॉइंट ऑफ Succession को एक्सप्लेन करने के लिए। तो क्लाइमैक्स कम्युनिटी इक्विलिब्रियम में होती है एनवायरनमेंट के साथ और एक स्टडी स्टेट होती है, स्टेबल स्टेट होती है, यानी उसमें जो स्पीशीज़ हैं उनकी कंपोजिशन, उसका स्ट्रक्चर या एनर्जी फ्लो वगैरह सब कुछ अभी स्टेबलाइज्ड है, वो अल्टीमेटली और बहुत ही जल्दी चेंज नहीं होने वाला है। क्लाइमैक्स भी कई तरह के हो सकते हैं। पहला है क्लाइमेटिक क्लाइमैक्स। मान लीजिए ऐसी कम्युनिटी जो कि वहाँ के क्लाइमेट के द्वारा डिसाइड हो रही है, यानी वो जो रीजन है उसका क्लाइमेट जो है, जनरल क्लाइमेट, वो अगर डिसाइड कर रहा है कि कौन सी कम्युनिटी वहाँ पर इस्टेब्लिश होगी, क्लाइमेक्स कम्युनिटी कौन सी होगी, तो उसे हम क्लाइमेटिक क्लाइमेक्स बुलाते हैं। ईडेफिक क्लाइमेक्स का मतलब यहाँ पर जो सॉइल फैक्टर्स हैं, यानी टोपोग्राफी है, सॉइल के जितने भी फैक्टर्स हैं, मॉइस्चर या न्यूट्रिएंट्स, ये सब अगर डिटरमाइन कर रहे हैं क्लाइमेक्स कम्युनिटी को, तो इसे ईडेफिक क्लाइमेक्स बुलाया जाता है। सब क्लाइमेक्स का मतलब है क्लाइमेटिक क्लाइमेक्स के आने से पहले की जो स्टेज होती है उसे हम सब क्लाइमेक्स बुलाते हैं, यानी क्लाइमेक्स से पहले की स्टेज। डिसक्लाइमेक्स का मतलब है कि मान लीजिए जो स्टेबल कम्युनिटी वहाँ पर इस्टेब्लिश होनी चाहिए थी उसकी जगह अगर कोई और कम्युनिटी इस्टेब्लिश हो जाती है किसी और फैक्टर की वजह से, मैन के इंटरफेरेंस की वजह से, तो उसे हम डिसक्लाइमेक्स या डिस्टर्बेंस क्लाइमेक्स बुलाते हैं। इसके अलावा होता है प्री क्लाइमेक्स और पोस्ट क्लाइमेक्स। मान लीजिए किसी एरिया में आ, जो क्लाइमेटिक क्लाइमेक्स इस्टेब्लिश होनी थी वो कम्युनिटी की जगह ऐसी कम्युनिटी इस्टेब्लिश हो जाए जो कि उससे सिंपल है थोड़ी सी, तो उसे हम क्या बुलाते हैं, प्री क्लाइमेक्स, यानी क्लाइमेक्स से पहले वाली स्टेज। और मान लीजिए अगर वो जो कम्युनिटी इस्टेब्लिश हुई है वहाँ पर, उसमें जो लाइफ फॉर्म्स पाई जा रही हैं या जो उसकी स्ट्रक्चर या कंपोजिशन है वो वहाँ पर जो होनी चाहिए थी उसके मुकाबले हायर है, यानी बहुत कॉम्प्लेक्स है उससे थोड़ी, तो उसे हम पोस्ट क्लाइमेक्स बुलाते हैं। इसके पास कुछ थ्योरीज हैं जो कि क्लाइमेक्स को इंटरप्रिटेट करती हैं। पहले है मोनोक्लाइमेक्स थ्योरी या क्लाइमेटिक क्लाइमेक्स थ्योरी। ये फ्रेडरिक क्लीमेंट्स ने डेवलप की थी, इसे कॉल्स, रंगनाथन और पुरी ने जो है सपोर्ट भी किया है, लेकिन डोबेनमायर इसे स्ट्रांगली अपोज करते हैं। इस थ्योरी के अनुसार केवल एक ही क्लाइमेक्स कम्युनिटी होती है जो कि इस्टेब्लिश होगी और वो डिटरमाइन कौन करेगा, उस एरिया का क्लाइमेट।
पॉलीक्लाइमेक्स थ्योरी ये डेवलप की थी टेंसले ने। ये थ्योरी कहती है कि एक क्लाइमेक्स नहीं होता कभी भी Succession में, एंड रिजल्ट एक क्लाइमेक्स ना होकर एक से अधिक टाइप के क्लाइमेक्स होते हैं और वो अलग अलग फैक्टर्स द्वारा कंट्रोल रहते हैं। तो ये थी पॉलीक्लाइमेक्स थ्योरी। इसके अलावा विटेकर ने एक पॉलीक्लाइमेक्स थ्योरी का ये एक वेरिएशन दिया था, क्लाइमेक्स पैटर्न थ्योरी। तो क्लाइमेक्स पैटर्न हाइपोथेसिस ये कहता है कि क्लाइमेक्स कभी भी एक मतलब एक क्लाइमैक्स वहाँ पर स्टेब्लिश नहीं हो सकता, बल्कि वो क्लाइमैक्स ऐसा होता है जो कि एक कंटिन्यूटी में स्टेब्लिश होता है, यानी धीरे धीरे जो इसमें एक कंटिन्यूम चेंजेस का देखने को मिलता है। तो यानी हम उसे एकदम से सेपरेट नहीं मान सकते, वो एक कंटिन्यूम होता है कई सारे क्लाइमैक्सेस का, तो उसे हम कहते हैं क्लाइमैक्स पैटर्न हाइपोथेसिस। उसके बाद होते हैं Succession के दो टाइप्स, जिसमें पहला है हाइड्रा हाइड्रार्क और दूसरा है जेरार्क। हाइड्रार्क का मतलब है कि हाइड्रार्क वो Succession होता है जो कि एक वेट एरिया, यानी एक ऐसे एरिया में जहाँ पे वाटर कंटेंट अधिक है, वहाँ पर जो Succession चल रहा है उसे हम हाइड्रार्क कहते हैं। और उसमें जो स्टेजेस पाई जाती हैं उन्हें हाइड्रोसेयर या हेलोसेयर बुलाया जाता है। अगर फ्रेश वाटर इकोसिस्टम में Succession हो रहा है तो वहाँ की स्टेजेस हाइड्रोसेयर कहलाती है। हेलोसेयर में Succession हो रहा है तो वहाँ मान लीजिए हेलोसेयर में क्या होता है, Succession जो है सेलाइन वाटर में होता है, यानी जैसे मैनग्रोव्स, कोरल रीफ्स का एरिया, एस्चुअरीज का एरिया, वहाँ पर अगर Succession हो रहा है तो उसे हम हेलोसेयर कहते हैं। और अगर फ्रेश वाटर इकोसिस्टम में Succession हो रहा है जैसे पॉन्ड्स हैं, लेक्स हैं, तो उसे हम हाइड्रोसेयर बुलाते हैं। इसके बाद है जेरार्क। जेरार्क यानी किसी ड्रायर एरिया में जहाँ पे पानी की कमी है, ऐसे किसी एरिया में अगर Succession हो रहा है तो उसे हम जेरार्क Succession बुलाते हैं। और उसकी जो स्टेजेस होती हैं उन्हें जीरो सेयर बुलाते हैं। जीरो सेयर को दो टाइप्स में और डिवाइड कर सकते हैं, लिथोसेयर यानी अगर Succession बेयर रॉक्स पे हो रहा है, यानी किसी पथरीले इलाके में हो रहा है जहाँ पत्थर ज़्यादा पाए जा रहे हैं तो उसे लिथोसेयर कहते हैं। और सेमोसेयर यानी कि सैंडी एरिया, किसी रेतीले इलाके में होने वाला Succession सेमोसेयर कहलाता है। पर अब देखते हैं हाइड्रार्क। हाइड्रार्क में जैसा मैंने आपको बताया Succession जो है फ्रेश वाटर इकोसिस्टम में है तो उसे हम हाइड्रोसेयर बुलाते हैं। हाइड्रोसेयर Succession होता है जैसे मान लीजिए किसी पॉन्ड में हो रहा है तो उसमें जो है कुछ स्टेजेस आएंगी जिनको हम डिवाइड कर सकते हैं। जो पहली स्टेज होगी उसमें फाइटोप्लैंक्टन स्टेज, यानी मान लीजिए कोई तालाब का इलाका है और वहाँ पे Succession स्टार्ट हो रहा है, कम्युनिटीज़ अपने आप को स्टेब्लिश करना शुरू कर रही हैं, तो शुरुआत में उस पॉन्ड का जो पानी होगा उसमें न्यूट्रिएंट्स बहुत ही कम होंगे, लाइफ बहुत ही कम है क्योंकि Succession अभी अभी स्टार्ट हो रहा है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, जनरली सबसे पहले जो कम्युनिटीज़ वहाँ पर देखने को मिलती हैं जिन्हें पायनियर कम्युनिटीज़ कहा जाएगा वो होती हैं फाइटोप्लैंक्टन्स, यानी माइक्रोस्कोपिक एल्गी वगैरह वहाँ पर आ जाती हैं उस पानी पर और मल्टीप्लाई करके अपने आप को स्टेब्लिश करती हैं।
फिर क्या होता है, ये फाइटोप्लैंक्टन्स की डेथ की वजह से फिर जो है डिकम्पोजर्स वहाँ पर आते हैं जो उनको डिकम्पोज करेंगे और डिकम्पोजिशन की वजह से फिर इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स जो रिलीज़ होने लगते हैं उस एक्वेटिक हैबिटेट में, तो धीरे धीरे वहाँ पर चेंजेस स्टार्ट होते हैं। फिर अगली स्टेज आती है सबमर्ज्ड स्टेज, यानी अब क्या है, वो जो पॉन्ड वाटर है या पॉन्ड है उसमें न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई बढ़ गई है और लाइट जो है बिल्कुल एक सर्टेन डेप्थ तक ही आ रही है, एक पर्टिकुलर गहराई तक ही पहुँच पा रही है। तो ऐसे हैबिटेट में क्या होता है, शुरुआत में रूटेड सबमर्ज्ड हाइड्रोफाइट्स ग्रो करते हैं, यानी ऐसे एक्वेटिक प्लांट्स जो कि रूटेड हैं, जिनकी जड़ है और सबमर्ज्ड हैं, यानी पानी के अंदर वो बिल्कुल पूरी तरह से डूबे हुए हैं। इसके उदाहरण हैं हाइड्रिला, वेलिसनेरिया, अट्रिकलेरिया, सेरेटोफाइलम। तो ये जो प्लांट्स हैं ये उसमें ग्लो ग्रो करना शुरू करते हैं। उसके बाद आती है, इसलिए इस स्टेज को क्या बुला रहे हैं, सबमर्ज्ड स्टेज। फिर आती है फ्लोटिंग स्टेज। अब क्या है, ऐसे प्लांट्स वहाँ पर देखने को मिलेंगे जो रूटेड तो हैं, यानी उनकी जड़ें मड में पाई जा रही हैं, लेकिन उनकी लीव्स जो है वाटर सरफेस पर फ्लोट कर रही हैं, तो इसे हम बुलाते हैं फ्लोटिंग स्टेज। अब क्या होता है, धीरे धीरे वहाँ का जो वाटर लेवल है वो धीरे धीरे डिक्रीज़ होने लगता है। पॉन्ड जो है और ज़्यादा शैलो होता जा रहा है, डीप नहीं रह गया, यानी गहराई नहीं रह गई अब उसकी, उथला होता जा रहा है वो, और साथ में वाटर का इवेपोरेशन होता जा रहा है, सिल्ट आता जा रहा है आसपास के एरिया से, जिससे कि वो पॉन्ड और ज़्यादा शैलो होता जाएगा। फ्लोटिंग इसके स्टेज के बाद अगली स्टेज आती है आपकी रीड स्वैम्प स्टेज। इस स्टेज को एम्फीबियस स्टेज भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर प्लांट्स जो होते हैं वो रूटेड पाए जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर पार्ट्स जो है उनके वो एक्सपोज रहते हैं एयर में, यानी एक तरह से ऐसे प्लांट्स पाए जा रहे हैं जो कि हवा में भी एक्सपोज हैं और पानी में भी थोड़ा सा उनका जो शूट का थोड़ा सा निचला पार्ट है वो डूबा हुआ है। एग्जाम्पल है इसके टाइफा, सेजिटेरिया। फिर आती है अगली स्टेज जिसे बुलाते हैं सेज मेडो स्टेज। इस स्टेज में क्या होता है, सिप्रेसी ग्रेमिनी फैमिली के जो प्लांट्स हैं वो वहाँ पे कॉलोनाइज़ कर लेते हैं। पानी का लेवल बहुत ही कम हो गया है, बहुत ही तेज़ी के साथ वाटर जो है लॉस होता जा रहा है और जो उस पॉन्ड का तल है वो एक्सपोज होता जा रहा है एयर के लिए। अब क्या हो रहा है, कंडीशंस चेंज हो रही है, यानी शुरुआत में वो एक एक्वेटिक हैबिटेट था, लेकिन वो धीरे धीरे अब बदलता जा रहा है एक टेरेस्ट्रियल हैबिटेट की तरफ। क्लाइमेट जो है वो भी कंट्रोल, क्लाइमेट जो है वो भी चेंज होता जा रहा है। तो अल्टीमेटली इस स्टेज के एंड में क्या होगा, सॉइल बिल्कुल सूख जाएगा, पानी का कंटेंट बहुत ही कम हो जाएगा। अब वो धीरे उसकी जो डिपेंडेंट है वो हो जाएगी रेनफॉल पर, और वहाँ का क्लाइमेट कैसा है उस पर डिपेंड करेगा। फिर आती है वुडलैंड स्टेज। वुडलैंड स्टेज में क्या होता है कि अब जो है कुछ स्पीशीज़ श्रब्स की और ट्रीज़ की देखने को मिलेगी, यानी कि ऐसे प्लांट्स जो कि उस सॉइल में रह पाएँ वो अब वहाँ पर देखने को मिलते हैं।
उसके इस स्टेज के एंड तक क्या होता है, कई सारी जो ह्यूमस है वो सॉइल में एक्यूमुलेट हो जाती है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स काफ़ी सारे बढ़ जाते हैं, सॉइल का मिनरलाइजेशन हो रहा है और नई ट्री स्पीशीज जो है उस एरिया तक आती रहेंगी। फिर क्लाइमेक्स स्टेज में जाकर अल्टीमेटली एक ऐसी कम्युनिटी डेवलप हो जाती है जो कि वुडलैंड है, यानी जिसमें ट्रीज़ की स्पीशीज़ हैं अधिक से अधिक। और ये जो कम्युनिटी डेवलप होगी या जो क्लाइमेक्स कम्युनिटी जो होगी वो डिपेंड कर रही है सीधे सीधे वहाँ के रीजन पर, यानी कि वहाँ पर कौन सी ट्रीज़ आएंगी, कौन सी स्पीशीज़ अपने आप को इस्टेब्लिश करेंगी, वो सीधे सीधे उसके क्लाइमेट पर डिपेंड करता है। तो यानी कि यहाँ पर जो क्लाइमेक्स स्टेज है वो क्लाइमेटिक क्लाइमेक्स है। इसके अलावा जो एनिमल लाइफ है उसमें भी चेंजेस में देखने को मिलते हैं हाइड्रोसेयर के दौरान, फॉर एग्जांपल के लिए, लेकिन ये इतने ऑब्वियस नहीं होते, <clears throat> vegetation में आने वाले चेंजेस ज़्यादा ऑब्वियस होते हैं। तो शुरुआत में प्रोटोजोन्स देखने को मिलते हैं, पैरामीशियम, अमीबा, यूग्लीना जो कि जू प्लैंकटॉन्स फॉर्म करेंगे। उनके बाद में जो है आ, कुछ फिशेस देखने को मिल सकती हैं, blue gill fishes, large mouth bass etcetera. फिर अगली स्टेज में यानी सबमर्ज स्टेज में कैडिस फ्लाइज देखने को मिल सकती है। उसके बाद कई ऐसे एनिमल्स देखने को मिल सकते हैं जो कि उसमें जो फ्लोटिंग वेजिटेशन है उसके ऊपर जो है आ, पाए जाते हैं, जैसे hydra species, gill breathing snails, frog, salamanders और इंसेक्ट्स। इसके बाद टर्टल्स, स्नेक्स और रीड स्वैम्प स्टेज तक आते आते जब पॉन्ड बिल्कुल उथला हो जाएगा, यानी उसमें पानी की गहराई बहुत कम हो जाएगी, तो वहाँ पर मे फ्लाइज, ड्रैगन फ्लाइज वगैरह देखने को मिल सकती हैं। और कुछ स्नेल्स की जगह अब लिमनिया, फाइसा यानी लंग ब्रीदर्स जो है वो देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि पानी का कंटेंट जो है लो होता जा रहा है। फाइनली जब ट्रीज आ जाएंगे वहाँ पे वुडलैंड स्टेज आ जाएगी, तो टेरेस्टेरियल फॉर्म्स जो होते हैं, ऐसे एनिमल जो कि धरती पर रहते हैं, टेरेस्टेरियल होते हैं बजाय एक्वेटिक के, वो देखने को वहाँ पर मिलेंगे।